पहली नजर में तुमने उसे पसंद कर लिया और उसने तुम्हें और इस लवट फोस साइड को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार पहली नजर में तो हमें अंटीक चीज अभी पसंद आ जाती है पर हम उसे घर में रखते हैं दिखावे के लिए बस क्योंकि देर रात तक तुम दोनों धेर सारी बाते करते हो और इसे तुम महबत समझते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार अकेले पन के मारे तो दो अंजान मुसाफिर भी एक दूसरे से बात करी लेते हैं अर अगर किसी लड़की को देखके वो तुमारा हाथ पकड़ लेती है और किसी लड़के को देखके तुम उसका और इस क्यूट जैलेसी को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार परिंदों को पकड़ा जाता है पिंजरों में कैद करने के लिए ना आजाद करने के लिए नहीं बस क्यूंकि आप तुम दोनों एक दूसरे की बातों को समझ पा रहे हो और इसे तुम महबबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि याद रखो दो भूके बिकारे भी एक दूसरे की भूक समझ सकते है पर मिटा नहीं सकते अरे अगर तुम anniversary का celebration हर महीने कर रहे हो और इसे तुम महबबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि दास्ता ने इश्च को बया करने के लिए साल का कोई number नहीं चाहिए होता अरे बस क्यूंकि तुम उसके इंस्टा स्टोरीज को और वो तुमारे snap स्टोरीज का हिस्सा बन चुकी है और इसे तुम महबबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि यह महबबत को filterों के साथ save नहीं किया जाता हो उसे बस उसी लम्हें में जिया जाता है हां लेकिन लेकिन अगर जिस्मों में उलजने से पहले तुम उसकी जुलफों में उलजना चाते हो अगर उसके कपड़ों के बेपर्दा होने से पहले तुम अपने सारे राज उसके साम में खोल दिये और उसने भी अपने सारे डर का जिकर तुम्हारे सामे कर दिया है अगर उसका हर आसू तुम्हारे कमीस पे बैता हो और तुम्हारे मुसकान की वज़ा उसकी नादानिया ही हो तो शायद शायद नहीं यार यही प्यार है अगर ये प्यार तुम्हें मिल गया है तो इसे पकड़ लो जगड़ लगा लो जहां मौका मिले बस इसे कहते रहो कि तुम इसे कितना प्यार करते हो क्योंकि ऐसी महुपबच से मुलाकात होने में जिंदेगी का एक काफी लंबार सा बीच जाता है